नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं सफेद दाग और पीले धब्बे दूर करने वाली दवा के बारे में। तो जिसको हम कहते हैं खासकर कि विटिलिगो की जो कंडीशंस कहते हैं कि जिसके अंदर आपकी त्वचा के ऊपर जो वो सफेद दाग देखने को मिलते हैं। फिर ऐसा कहा जाता है कि त्वचा का रंग जो है वो बदलता है, त्वचा के ऊपर पीले धब्बे देखने को मिलते हैं। तो ये मेडिकल कंडीशंस को हम विटिलिगो की कंडीशंस कहते हैं। तो इसके इलाज में जो यूज होने वाली जो क्रीम है कि जिसको हम अमी विस्नागा क्रीम कहते हैं, तो उसके बारे में आज के लेक्चर के अंदर डिटेल में स्टडी करते हैं और जानते हैं कि किस तरह से यह मेडिकेशन जो है वो अपना काम करती है, कैसे यह सफेद दाग और पीले धब्बे दूर करने के लिए यूज की जाती है और कितने डोज में आप उसको यूज कर सकते हैं। तो डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर के अंदर अमी विस्नागा क्रीम के बारे में। तो ऐसे ही समझो कि आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं अमी विस्नागा क्रीम के बारे में। तो ये मेडिकेशन जो है वो ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जो खासकर विटिलिगो के ट्रीटमेंट में जो है वो यूज़ की जाती है। और उसके कंटेंट की हम बात करें तो अमी विस्नागा जो है वो उसके अंदर मेन केमिकल कंस्टिट्यूएंट है। और उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो एस बी एल प्राइवेट लिमिटेड जो है उसका मैन्युफैक्चर है। और ये एक होम्योपैथी फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेड ऑफिस जो है वो दिल्ली में है। आगे जानते हैं उसके बारे में। तो ये जो मेडिकेशन का जो टाइप है वो होम्योपैथिक मेडिकेशन है और डिटेल में जानते हैं उसके बारे में आगे। तो यहाँ पे आप उसके लेबल की स्टडी कर सकते हैं। तो सबसे ऊपर आप लिखा हुआ देख सकते हैं यहाँ पे कि होम्योपैथिक मेडिकेशन है ये और अमी विस्नागा क्रीम है कि जो खासकर एस बी एल द्वारा जो है बनाई जाती है। तो मैन्युफैक्चर की यहाँ पे आप देखो तो जयपुर के प्लांट में ये मेडिकेशन जो है बनी हुई है और उनकी जो कॉर्पोरेट ऑफिस की यहाँ पे डिटेल दी गई है दिल्ली के अंदर। और एस बी एल का यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं कि वर्ल्ड क्लास होम्योपैथी करके उनका मेन जो है वो डिटेल यहाँ पे दी गई हुई है। तो यूज हम देखें तो सबसे पहले जो विटिलिगो का जो प्रॉब्लम होता है इसमें ये मेडिकेशन यूज की जाती है कि आपके त्वचा का जो रंग जो है वो चेंज होता है। कि ये देखो कि यहाँ पे जो वाइट कलर के स्पॉट बनेंगे जो सफ़ेद दाग कहा जाता है। फिर कई बार कुछ लोगों की स्किन जो है वो येलो हो जाती है और येलो कलर की यानी कि पीले कलर के धब्बे देखने को मिलते हैं स्किन के ऊपर। हाइपोपिगमेंटेशन मतलब कि जो पिगमेंटेशन जो ये वाला आप देखो तो रेगुलर पिगमेंटेशन है, उसके कंपेयर में ये वाले एरिया में आप देखो तो पिगमेंटेशन कम हो जाने के कारण वहां पे जो है वो सफ़ेद दाग देखने को मिल रहे हैं। और साथों साथ समझो कि आपको इचिंग भी होती है वहां पे, तो इचिंग में से भी रिलीफ देने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो यूज की जाती है। तो सिंपली समझे तो जो सफ़ेद दाग की जो कंडीशन है, त्वचा का रंग बदलता है, पीले धब्बे देखने को मिलते हैं, तो ये कंडीशंस को जो हम विटिलिगो कहते हैं तो उसके इलाज में ये क्रीम जो है वो यूज की जाती है।
उसके अलावा भी उसके दूसरे यूज़ हम देखें तो जो आर्म पेट का जो एरिया होता है तो वहाँ पे समझे कि आपको ईचिंग होती है, वहाँ के स्किन में स्कैलिंग देखने को मिलती है तो उसके लिए यूज़ की जाती है। फिर जेनाइटल ईचिंग हो रही है, फिर आपके बेली बटन के आसपास आपको समझो कि ईचिंग हो रही है, जो रेक्टल एरिया में आसपास आपको ईचिंग हो रही है, जो ग्रोइन का एरिया होता है हमारा, वहाँ पे आपको ईचिंग हो रही है। स्पेशली ये वाला जो एरिया जो बनता है हमारी बॉडी का, तो ये एरिया, फिर ये बेली बटन के आसपास का एरिया है, तो जो ईचिंग होती है वहाँ पे, उसमें से भी ये मेडिकेशन जो है वो आपको रिलीफ देती है। तो यहाँ पे उसका आप लेबल देख सकते हैं, तो 25 ग्राम का ये मेडिकेशन जो है वो अवेलेबल होता है, होम्योपैथिक मेडिकेशन है और अमीवासना का जो है उसके अंदर 7.5% जितना जो है वो प्रेजेंट होता है। फिर दूसरा ध्यान आपको ये रखना है कि ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, कि फॉर एक्सटर्नल यूज़ से मतलब कि बॉडी के जो एक्सटर्नल पार्ट है वहाँ पे ही आपको जो है उसको अप्लाई करना है। फिर कंपनी की यहाँ पे डिटेल के G M P and I S O nine thousand one और सर्टिफाइड कंपनी है ये। और अब आगे जानते हैं उसके डोज के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन का जो डोज रहता है वो खासकर आप दिन में दो या तीन बार लगा सकते हैं आपके अफेक्टेड एरिया पे, कि समझो कि आपके चेहरे पे इस तरह के वाइट स्पॉट हुए हैं, आपके गर्दन के आसपास बने हुए या फिर आपकी पीठ के ऊपर या फिर बॉडी के किसी भी पार्ट में है, तो आप वो अफेक्टेड एरिया पे दिन में दो या तीन बार ये क्रीम जो है वो लगा सकते हैं, या फिर आपके जो डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट आपको जो सजेस्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग टू आपको जो है वो यूज़ करनी चाहिए। फिर अगर आपको कोई एलर्जी हो जाती है मेडि ये मेडिकेशन लेने के बाद, तो तुरंत उसको लेना बंद कर देना चाहिए। तो कई बार क्या होता है कि कुछ लोगों की स्किन जो है वो सेंसिटिव होती है, तो उनकी स्किन को समझो कि ये मेडिकेशन सूट नहीं करती, तो उसके कारण आपको क्या हो सकता है, तो स्किन के ऊपर इरिटेशन हो सकता है, इचिंग हो सकती है, स्किन के ऊपर रैशेस बन सकते हैं, बर्निंग यानी कि जलन हो सकती है, या फिर स्किन के ऊपर कॉम्प्लिकेशंस होने लगते हैं। तो ऐसा कुछ भी होता है तो ये मेडिकेशन को लेना जो है वो बंद कर दे। और दूसरा सेफ और अल्टरनेटिव मेडिकेशन आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से आप जो है वो ले सकते हैं। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.